हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी को, आप सबका अपना परिवार स्टडी विद रितेश पर। आज आप लोग का क्लास चलने वाले, जैसे कि हम लोग पिछले कई दिनों दिनों से ब्लड सर, मतलब रक्त परिसंचरण तंत्र, उससे पहले हम परिसंचरण तंत्र पढ़ रहे थे। तो परिसंचरण तंत्र में सबसे पहले हम ब्लड वेसल्स, रुधिर वाहिकाएं मतलब शिरा धमनी पढ़े थे। फिर आपको हम पढ़ाए थे हृदय के बारे में, दिल के बारे में। फिर आपको पढ़ाए थे हम ब्लड सर्कुलेशन के बारे में। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कि ब्लड क्या है, ब्लड कितने टाइप्स के होते हैं, सारी समस्या आज हम लोग करने वाले हैं। दोस्तों आज की क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इससे आप बहुत क्वेश्चन बनते हैं, वीडियो को लास्ट तक बन रहेगा। तो सबसे पहले है जानना है ब्लड के बारे में। ब्लड जिसको हम रक्त बोलते हैं या इसे रुधिर कहा जाता है या इसे खून भी कभी कभी आपको मिलेगा। खून बहुत आसान से और सब बढ़िया टॉपिक है, खूब आपको समझ में आएगा, बस ध्यान से पढ़ते रहिएगा। तो ब्लड, और आज हम लोग जो ब्लड पढ़ रहे हैं ना, वो याद रखना ह्यूमन ब्लड है। ह्यूमन ब्लड मतलब मानव रक्त। तो आज हम किसके बारे में जानेंगे? तो आज हम जानेंगे ह्यूमन ब्लड के बारे में, मतलब कि मानव रक्त के बारे में, मानव के खून के बारे में, रुधिर के बारे में, ये तमाम चीज़ हम लोग जानने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले हम उसी अंदाज में फिर से पढ़ने वाले हैं कि स्टडी ऑफ ब्लड मतलब कि रक्त के अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो बड़ा ध्यान समझना, स्टडी ऑफ ब्लड जो होते हैं वो आपका हिमेटोलॉजी कहलाता है। Study of blood, study of blood क्या कहलाएगा? तो स्टडी ऑफ ब्लड हीमेटोलॉजी कहा जाता है, हीमेटोलॉजी कहलाता है। यानी कि जहां पर हम रक्त के अध्ययन करते हैं उस विज्ञान की इस ब्रांचेज को हीमेटोलॉजी कहते हैं। और आप सबको पता है कि जहां पर हम लोग रक्त का अध्ययन करेंगे उसे हीमेटोलॉजी, स्टडी ऑफ ब्लड क्या कहलाता है, हीमेटोलॉजी। और स्पेशलिस्ट जो होते हैं, स्पेशलिस्ट जो डॉक्टर होते हैं उसे हीमेटोलॉजिस्ट कहेंगे। तो अगर आपसे क्वेश्चन बने कि इसका स्पेशल डॉक्टर, स्पेशल जो आपका डॉक्टर होते हैं वो आपका क्या कहलाएंगे, तो स्पेशल डॉक्टर हीमेटोलॉजिस्ट कहलाएंगे, हीमेटोलॉजिस्ट कहलाएंगे। अब यहाँ पे स्पेशल डॉक्टर जो है हीमेटोलॉजिस्ट के नाम से जाना जाता है। तो study of blood haematology, special doctor haematologist के नाम से जाना जाता है। दो बात, इतनी बात समझ में आ गया। अब यहाँ पे समझना है ब्लड क्या है, तो यह एक सर्कु-, सर्कुलर मतलब कि परिसंचरण, परिसंचरण तंत्र का ऑर्गन है। पर ये ऑर्गन नहीं है, पर ऑर्गन की तरह क्या कार्य करता है, काम करता है। तो blood is a circulatory organ. क्या है? Blood is a circulatory organ है। तो यह आपको याद रखना है कि यह जो आपका परिसंचरण तंत्र का अंग है, ब्लड सर्कुलेटरी ऑर्गन है। दोस्तों याद रखना, ब्लड Is a circulatory organ, यह एक सर्कुलेटरी या परिसंचरित अंग है, ऑर्गन मतलब परिसंचरित अंग है। कौन भाई? ब्लड के बारे में जानेंगे। अब दोस्तों और क्या समझना है कि मानव में रक्त या इससे पहले ब्लड के जहां मापने वाला यंत्र होते हैं, जहां पर रुधिर को मापा जाता है या ब्लड को मापने वाला, तो ब्लड के मापने वाला जो यंत्र होते हैं उसे हम लोग मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? बड़ा कंफ्यूजन होगा आपको, स्फिग्नोमैनोमीटर दिमाग में चलो नहीं दोस्तों, वह रक्तचाप को मापने वाला है। यह ब्लड सिर्फ कहेगा तो हीमोसाइटोमीटर याद रखना है, हीमोसाइटोमीटर, हीमोसाइटोमीटर रक्त मापने वाला यंत्र को हम क्या बोलते हैं? तो रक्त मापने वाला यंत्र को हम हीमोसाइटोमीटर के नाम से जानते हैं, जहां पे मानव का ब्लड मपाता है या यंत्र जो होते हैं हीमोसाइटोमीटर। अब सवाल बनता है कि सर ब्लड का पीएच मान कितना होते हैं? तो ब्लड का पीएच मान 7.4 होते हैं। अब यहाँ पे ब्लड का पीएच मान की पीएच वैल्यू की बात हो रहा है तो कितना होता है? 7.4 होते हैं। अब पूछेगा सर ब्लड का पीएच मान 7.4 होते हैं, यह किस प्रवृत्ति का है या किस नेचर का है? तो सबसे पहले थोड़ी बहुत पीएच का हमें नॉलेज होना चाहिए। पीएच का फुल फॉर्म होता है power of hydrogen, power of hydrogen. किसका फुल फॉर्म? पीएच का फुल फॉर्म होता है, या फिर हाइड्रोजन, या फिर इसको हम कहते हैं potenza of hydrogen, potenza of hydrogen, इसे हम पोटेंजा ऑफ, ऑफ हाइड्रोजन, या इसको कहीं कहीं आपको मिलेगा potential of hydrogen, potential of hydrogen, इतनी सारे नाम इसका भाई साहब, पावर, पोटेंजा या पोटेंशियल। अब दोस्तों समझने वाली बात यह है कि यह पीएच मान का खोज किसने किया था? तो एक वैज्ञानिक था जिनका नाम था सोरेनसन। सोरेनसन नामक वैज्ञानिक ने उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में पीएच मान का खोज किया था। इतनी सारी फंडा याद रखना है। और इसको पीएच मान या पीएच वैल्यू या फिर इसको पीएच स्केल भी कहते हैं, पीएच स्केल। और कुछ इस टाइप से उन्होंने पीएच स्केल बनाया था, ऐसे ऐसे करके उन्होंने क्या बनाया था दोस्तों, तो ऐसे करके उन्होंने पीएच स्केल बनाया। चलिए इतनी बात समझ में आया क्या? ये आपका पीएच स्केल बना दिया ऐसे करके, और यह कहा कि देखो यह शुरू किया था जीरो नंबर से लेकर, कहां से? जीरो नंबर से लेकर यह इन्होंने शुरू किया था।
और कहा था कि इसकी फाइनली नंबर जो है वो आपका चौदह है, जीरो से लेकर आपका चौदह तक। बीच में ही कहा था, देखो जी यहां सात होते हैं, सात कहा था कि जिसका पीएच मान जीरो से लेकर सात से कम, सात नहीं सात से कम, सिक्स पॉइंट नाइन नाइन तक ठीक है, सात से कम उसको हम लोग एसिडिक नेचर कहेंगे, एसिडिक नेचर कहेंगे, या फिर उसे अम्लीय प्रवृत्ति का नाम से जाना जाएगा। कौन प्रवृत्ति? अम्लीय प्रवृत्ति, यानी कि उसे एसिडिक नेचर कहेंगे। और जिसका पीएच मान सात नहीं, सात से थोड़ा बहुत ज़्यादा, सात पॉइंट वन वन और चौदह तक होंगे, उसे हम बेसिक नेचर कहेंगे, बेसिक नेचर, अर्थात उसे हम क्षारीय प्रवृत्ति बोलते हैं, क्षारीय प्रवृत्ति के नाम से जानते हैं। अब जिसका पीएच मान सात है उसे न्यूट्रल या उसे उदासीन कहेंगे। क्या कहेंगे? उदासीन कहेंगे, उदासीन कहेंगे। किसका होता है सर? तो शुद्ध जल प्योर वाटर का पीएच मान जो होते हैं वो आपका सात होते हैं। प्योर वाटर का पीएच मान सात होते हैं, मतलब शुद्ध जल का पीएच मान कितना होते हैं आपका, आपका सात होते हैं। कभी-कभी शुद्ध जल को उदासीन पानी भी कहा जाता है। उदासीन पानी भी किसको बोलेंगे? शुद्ध जल को कहा जाता है। अब या तो न्यूट्रल वाटर, उदासीन पानी, प्योर वाटर, या इसको एक और नाम है डिस्टिल्ड वाटर, यानी कि हिंदी में आसुत जल, आसुत जल भी इसको कहा जाता है। इतनी सारी बात आ गई। अब हमको इतना बात समझाने के पीछे मात्र एक ही रीजन था दोस्तों। अब रक्त का पीएच मान कितना है? सात पॉइंट चार है, सेवन पॉइंट फोर रक्त का पीएच मान है। तो अब आप ही बताइए कि सेवन पॉइंट फोर है तो इसकी प्रवृत्ति अम्लीय होगा या क्षारीय होगा? अम्लीय होगा या क्षारीय होगा? तो अब सभी को पता है कि सेवन पॉइंट फोर है सर, तो इसकी प्रवृत्ति सात से ज़्यादा है, यानी कि यह क्षारीय प्रवृत्ति का होता है, यह क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। तो अम्ल कैसे प्रवृत्ति का होगा? तो फंडा याद रखना है कि अम्ल जो है वो आपका क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। अब एक बात याद रखना है कि सर, सॉरी सॉरी रक्त क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। अब याद रखना है ब्लड कौन सी उत्तक है सर? ब्लड कौन सी उत्तक है? तो याद रखना दोस्तों, ब्लड एक संयोजी उत्तक है। अब हम उत्तक पढ़ाएंगे, वहां पे बात के क्लियर करेंगे, बस अभी ये फैक्ट में याद रखना है। ब्लड संयोजी उत्तक है, अर्थात इसी को हम लोग कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। क्या बोलते हैं? कनेक्टिव टिश्यू भी इसको हम लोग कहा जाता है। यानी कि ब्लड संयोजी उत्तक या कौन टिश्यू की बात हो रहा है, तो ये आपका कनेक्टिव टिश्यू का ही बात हो रहा है ब्लड। अब दो तीन पॉइंट और याद रखना भाई साहब कि लड़का में रक्त कितना होते हैं और लड़की में कितना होते हैं। तो जब लड़का की बात किया जाए, यानी कि अब एक लड़की की बात किया जाए, महिला या पुरुष या लड़का या लड़की या मेल या फिर फीमेल की बात किया जाए, मेल की बात किया जाए या फिर आपको फीमेल की बात किया जाए तो बढ़िया समझना दोस्तों, लड़का में रक्त जो होते हैं पाँच से छः लीटर होते हैं। कितना? पाँच से छः लीटर। और लड़की में जो होते हैं वो आपका चार से पाँच लीटर होते हैं, चार से पाँच लीटर। लड़का में कितना? पाँच से छः, और लड़की में कितना? चार से चार से पाँच। अब आपको लग रहा होगा सर ये लड़का में हम लोग में ज़्यादा का होता है लड़कन सब में, और लड़की सब में वो आपका कम का होता है। जबकि कहावत है कि लड़की लोग बहुत खून चूसती है, है ना, मजाक कर रहे हैं भाई, कोई बुरा मत मानना, गर्ल्स लोग बहुत खून चूसती है। नहीं दोस्तों, अब यहाँ पे लड़की में कम होते हैं, लड़की में दिमाग का वजन भी कम, लड़की में रक्त भी कम, इसी लड़के चिड़चिड़ा तुरंत जाती है, तुरंत एकदम फरफरा गुस्सा गुस्सा जाएगी एकदम, है ना। तो अब यहाँ पे क्या होते हैं, हम लोग में ब्लड भी ज़्यादा होते हैं, इन लोग में ब्लड भी कम होते हैं, सब चीज़ में लड़की सब कम ही है। अब यहाँ पे समझिएगा ध्यान से, लड़का में ब्लड की मात्रा ज़्यादा इसलिए होते हैं क्योंकि लड़का में आरबीसी की मात्रा ज़्यादा होती है। अभी आरबीसी क्या हो गया, नया फंडा है ना, आरबीसी का फुल फॉर्म है रेड ब्लड सेल, लाल रक्त कोशिकाएं या लाल रक्त कणिकाएं। आगे हम लोग बढ़िया से पढ़ेंगे। तो अगर कोई पूछे कि लड़का में रक्त की मात्रा ज़्यादा क्यों होते हैं, तो क्योंकि आरबीसी ज़्यादा होते हैं, आरबीसी। और सेम कहानी आएगा कि लड़की में भी क्या होते हैं, आरबीसी कम होते हैं, और लड़की में आरबीसी की मात्रा कम होते हैं और लड़का में क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं। दोस्तों मानव के रक्त के तीन सेल होते हैं, हम आगे इसे डिटेल चर्चा करेंगे, लेकिन फिर भी थोड़ी सी रफली नॉलेज ले लीजिए। मानव के रक्त में तीन गो सेल होते हैं, तीन गो कोशिका होते हैं। किसमें? मानव के रक्त में। सबसे पहला मानव के रक्त में तीन सेल क्या क्या होते हैं सर? तो तीन सेल में सबसे पहला सेल होते हैं आरबीसी, और दूसरा होते हैं डब्ल्यूबीसी, और तीसरा होते हैं प्लेट प्लेटलेट्स। आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, कितना सेल हो गया? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और आपका प्लेटलेट्स होंगे। ये तीन सेल होते हैं और आरबीसी जो है वह ब्लड का निर्माण करता है। तो हम लोगों में आरबीसी की मात्रा क्या होते हैं, तो ज़्यादा होते हैं, इसीलिए ब्लड क्या होते हैं हम लोगों में ज़्यादा होते हैं। इतनी बात समझ में एक बार फिर से रिकॉल करते हैं, हम लोग क्या पढ़ रहे थे? ब्लड पढ़ रहे थे। स्टडी ऑफ ब्लड क्या कहलाता है? हीमेटोलॉजी। क्या? हीमेटोलॉजी। रक्त के अध्ययन को हीमेटोलॉजी कहा जाता है। रक्त के अध्ययन को हीमेटोलॉजी कहते हैं। स्पेशल डॉक्टर क्या कहलाएंगे? हीमेटोलॉजिस्ट कहलाएंगे, हीमेटोलॉजिस्ट कहलाएंगे स्पेशल डॉक्टर साहब। अब ब्लड कैसा ऑर्गन है? तो ब्लड सर्कुलेटरी ऑर्गन है, ब्लड सर्कुलेटरी ऑर्गन है। और यहाँ पे ब्लड कैसा ऑर्गन? सर्कुलेटरी ऑर्गन है। मापने वाला, रक्त को मापने वाला यंत्र क्या कहलाएगा? हीमोसाइटोमीटर कहलाएगा। ब्लड कैसी ऊतक है? कनेक्टिव टिश्यू है, संयोजी ऊतक है। कितना होता है पीएच मान? सात पॉइंट चार।
इसका प्रवृत्ति कैसा होता है? क्षारीय। क्यों होता है आपको समझ में आ गया। पीएच का full form power of hydrogen, potentia of hydrogen या फिर पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। इसकी खोज किसने किया था? सोरेनसन नामक। कब किया था? उन्नीस सौ उन्नीस में। कौन स्केल दिया? पीएच स्केल दिया। जीरो से सात से कम अम्लीय परावृत्ति कम और सात ज्यादा आपका क्षारीय परावृत्ति का। और दोस्तों सात उदासीन, प्योर वाटर, शुद्ध जल, आशुद्ध जल, इतनी सारी फंडा इसमें समझने की कोशिश करते हैं। अब पढ़ रहे थे कि लड़का में ब्लड पाँच से कितना होते हैं? छः लीटर होते हैं। पाँच से छः लीटर। लड़के में कितना होता है? चार से पाँच होते हैं। कम क्यों होते हैं? क्योंकि इसमें आरबीसी की मात्रा कम होते हैं और ज़्यादा हम लोग में आरबीसी की मात्रा ज़्यादा है। ये आरबीसी क्या है आगे भी पढ़ेंगे। ऐसे ब्लड का तीन सेल होते हैं, RBC, WBC, platelets. RBC, WBC और आपका क्या दोस्तों प्लेटलेट्स। अब समझिएगा अगला जो पॉइंट हमें समझना है वह कुछ इस प्रकार से समझने की कोशिश करते हैं। बढ़िया से समझने के प्रयास करिएगा, सबके सब यहीं पे याद हो जाएगा, है ना। आपको लग रहा है कि हंसा नहीं रहे हैं सर, अभी रुक कुछ देर के बाद हंसाएंगे, पहले ही पढ़ लेते हैं। अब यहाँ दोस्तों समझ में कैसे नहीं आएगा। अब लड़की सब में ऐसो लड़की सबको ऐसे दिमाग उमाग कमजोर होती है, है ना। देखते ना बहुते शक करेगी तुरंत, और तुरंत एकदम शक करेगी, गुस्सा आ जाएगी एकदम, तुरंत लाल आँख ले करते, हाँ तू तो पत्नी सब कहते हाँ तू तो बतियाता ना हुआ करो ऑफिस में जाके ऐसे करके ले रे रही बेवड़ी कहीं के, एकदम शक होता है। अब यहाँ पे सुनो ध्यान से, लड़का रक्त का मुख्य कार्य क्या होता है? तो रक्त जो होते हैं ब्लड का मेन वर्क अगर आपसे पूछा जाए, इसका मुख्य कार्य पूछा जाए तो रक्त का मुख्य कार्य क्या होता है? ब्लड का ट्रांसफर करना। मानव में ब्लड का ट्रांसफर करना, सॉरी रक्त का जो कार्य होता है मानव में, और ब्लड, ब्लड जो काम करते हैं वो ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। किसका? ट्रांसपोर्ट करने का मुख्य काम क्या हो गया? तो मुख्य काम जो है ब्लड जो क्या करता है मानव के बॉडी में ऑक्सीजन को ट्रांसफर करने का काम करता है, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। ऑक्सीजन को क्या करेगा? ट्रांसफर करेगा। सुनो ध्यान से फिर से, रक्त जो है मानव के शरीर में क्या करेगा? तो मानव के शरीर में रक्त जो है वो ऑक्सीजन को क्या करता है दोस्तों? ट्रांसफर करता है। और ट्रांसफर अपने से करेगा? जी नहीं, ये जो आपका ऑक्सीजन का ट्रांसफर जो करेगा वो आरबीसी से करवाएगा। किससे कराएगा? आरबीसी से कराएगा, रेड ब्लड सेल से कराएगा। किससे? रेड ब्लड सेल से ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट होता है। अब सुनो ध्यान से, ब्लड जो होते हैं, ये जो आपका ब्लड, इसका रंग कैसा होते हैं? तो हम लोग में जो ब्लड पाए जाते हैं उसका कलर कैसा होता है बताओ आप ही लोग कि मानव रक्त का रंग कैसा होता है। जल्दी कमेंट करो दोस्तों, मानव रक्त का रंग कैसा होता है? तो आपको पता होगा कि मानव रक्त का रंग जो होते हैं लाल होते हैं, इसीलिए हम इसको लाल रंग से घेर देते हैं। क्या होते हैं? लाल होते हैं। अब पूछेगा लाल क्यों होते हैं? तो इसमें एक पिगमेंट पाया जाता है। क्या पिगमेंट पाया जाता है? और कौन सी पिगमेंट पाया जाता है? तो हीमोग्लोबिन नामक पिगमेंट। क्या? हीमोग्लोबिन। तो मानव में मानव रक्त का लाल रंग क्यों होता है, कलर लाल क्यों होता है?
तो याद रखना है हीमोग्लोबिन के कारण, हीमोग्लोबिन के कारण मानव में रक्त का रंग क्या होता है? लाल होता है। समझ में आया क्या? हीमो क्या? ग्लोबिन के कारण। इतनी बात समझ में सबको आ गया। अब थोड़ा सा चीज़ों को और समझने की हम प्रयास करते हैं। अब थोड़ा सा चीज़ों को हम लोग और समझने की और अच्छा से समझने का हम प्रयास करते हैं। मानव कलर कैसा, रंग कैसा होगा? लाल होगा। किसके कारण होगा? तो याद रखना है दोस्तों, हीमोग्लोबिन के कारण होगा। हीमोग्लोबिन कारण मानव के रक्त का रंग जो होते हैं वो आपका कैसा होते हैं? तो लाल होते हैं। आया समझ में इतनी? बताओ जल्दी से, इतनी बात समझ में आया क्या? हीमोग्लोबिन के कारण। अब कुछ कॉकरोच जानते हैं ना, तेल चट्टा जिसको हम लोग कहते हैं, और कॉकरोच के रक्त का रंग आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। ये कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है कि कॉकरोच जो होते हैं, कॉकरोच, इसका कलर, इसका जो है रक्त का कलर कैसा होगा? तो याद रखना दोस्तों, इसका सफ़ेद होते हैं। कैसा होंगे? सफ़ेद होंगे। और याद रखना है कि सफ़ेद क्यों होते हैं, तो ये भी समझना है, ये भी समझना है हिम्पोलिम्फ नामक पिगमेंट के कारण, हिम्फोलिम्फ नामक पिगमेंट, हिम्फोलिम्फ नामक पिगमेंट का बात समझ में है, हिम्पोलिम्फ। अगला एक और आपसे पूछता ऑक्टोपस पंछी, खूब एग्जाम में आते हैं ऑक्टोपस पंछी। ऑक्टोपस पंछी कैसा होता है? गूगल में सर्च करना दोस्तों, ऑक्टोपस पंछी। अब यहाँ पे समझिएगा ये कौन पंछी की बात कर रहे हैं हम लोग? ऑक्टोपस पंछी का रंग होते हैं नीला होते हैं, नीला। और आपसे पूछेगा कि नीला क्यों होते हैं? हीमोसायनिन के कारण, हीमोसायनिन के कारण होते हैं, सायनिन के कारण। इतनी बात समझ में आए? ये तीन पॉइंट आपको बढ़िया से समझना चाहिए। एक तो आपका हीमोग्लोबिन मानव का रक्त रंग होता है, एक आपका कॉकरोच का रक्त का रंग सफेद हीमोलिम्फ के कारण, एक आपका ऑक्टोपस पंछी का रंग नीला हीमोसायनिन के कारण होते हैं। अब एक क्वेश्चन बनता है कि सर मानव में, मानव में रक्त का निर्माण कहाँ होते हैं? मानव में रक्त का निर्माण कहाँ होते हैं? दोस्तों याद रखना, मानव में रक्त का निर्माण जो होते हैं अस्थि मज्जा में। कहाँ होगा? अस्थि मज्जा। और अस्थि मज्जा को हम बोन बैरो कहते हैं। क्या बोलते हैं? बोन बैरो कहते हैं, यानी कि अस्थि मज्जा में होते हैं। कहाँ होते हैं? अस्थि मज्जा में होते हैं, यानी कि बोन बैरो इसको इंग्लिश में कहा जाता है। अभी बोन बैरो क्या होता है? तो मानव के रक्त का निर्माण कहाँ होगा? अस्थि मज्जा। अस्थि मज्जा मतलब सर बोन बैरो में। कहाँ? बोन बैरो में, यानी कि अस्थि मज्जा में मानव में रक्त का निर्माण होते हैं। बोन बैरो याद रखना है। अभी अस्थि मज्जा क्या होता है, बड़ा ध्यान से, इतनी तो पता है कि मानव शरीर में करीब 206 हड्डियां पाया जाता है, लगभग वयस्क में बच्चों में बहुत ज़्यादा होते हैं। इतनी बात तो समझ में आया ना। अब यहाँ पर इतनी बात अगर समझ में आ गया, इतनी बात अगर आप समझ में आपको आ गई दोस्तों तो कुछ और बात सीखने की कोशिश करते हैं। निर्माण कहाँ हो गया? अस्थि मज्जा। क्या बोलेंगे? बोन मैरो। हमारे जो परत होते हैं, मानव शरीर का जो स्किन होते हैं, आपको पता होगा ना स्किन, और मानव शरीर के सबसे बड़ा अंग स्किन होते हैं। तो ये क्वेश्चन तो बन गया कि मानव शरीर की सबसे बड़ा अंग कौन से होंगे? त्वचा। क्या त्वचा जो है वह आपका मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है। अब दोस्तों समझने वाली बात यह है कि मानव शरीर के सबसे बड़ा अंग कौन से है? त्वचा है। अब त्वचा जो स्किन है वह मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है। स्किन या फिर इसको इंग्लिश में, हिंदी में क्या बोलेंगे? त्वचा। और ये त्वचा क्या है? तो याद रखना है मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग, मानव शरीर का, शरीर का सबसे बड़ा अंग, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा हो गया। पहला क्वेश्चन तो ऐसे बन सकता है कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग का नाम बताइए। तो क्या याद रखना दोस्तों, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा। और इस त्वचा में तीन परत होते हैं। ये जो अपना त्वचा होते हैं उसमें तीन परत होते हैं कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पे कुछ इस प्रकार से इनकी परतें कितने होते हैं? तीन परतें होते हैं। कितने? तीन परतें होते हैं। सबसे पहला परत जो होते हैं उसे एंडोडर्म कहा जाता है। क्या बोलते हैं? एंडोडर्म। इंग्लिश में लिखते हैं एंडोडर्म, हिंदी में सेम नाम है। और जो बीच वाला होते हैं उसको मेजोडर्म कहते हैं। क्या बोलते हैं? मेजोडर्म, मेजोडर्म। अब यहाँ पे एंडोडर्म, मेजोडर्म, इतनी बात समझ में आए? अब कितनी हो गया परत इसके? तीन परत हो गया। सॉरी दोस्तों, ऊपर वाला एक्टोडर्म कर लो, एक्टोडर्म ऐसे चला, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, मीजोडर्म, और सबसे नीचे होते हैं एंडोडर्म, एंडोडर्म। कितने बार? तीन पढ़ा दिए सर। एक्टोडर्म हिंदी में ऐसे लिखाएगा, एक्टोडर्म, मेजो या मेजोडर्म, एंडोडर्म। फिर से मिला लो, ecto meso endo, ecto meso endo, ये तीन गो डर्म होते हैं, एक्टोडर्म, मेजोडर्म और आपका एंडोडर्म। इसी में आपका जो मीजोडर्म होते हैं वहाँ जो हड्डियाँ होते हैं वो खोखला टाइप के होते हैं। मीजोडर्म में हड्डियाँ क्या होते हैं? खोखला टाइप के होते हैं। और हड्डियों का खोखला टाइप के होना, इसी को हम क्या कहते हैं? अस्थि मज्जा कहते हैं। आई बात समझ में? बताओ दोस्तों, समझ में आई बात? हड्डियों को खोखला टाइप के होना क्या कहलाता है? मीजोडर्म, सॉरी अस्थि मज्जा। कहने का सार्थक अर्थ यह हुआ कि अस्थि मज्जा रक्त की उत्पत्ति। अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा, ये तो समझ में आ गया कि जो मेजोडर्म में हड्डियां होते हैं वो कैसे होते हैं, खोखला होते हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, खोखला को हम लोग अस्थि मज्जा। अब पहला क्वेश्चन है कि ब्लड का निर्माण कहाँ होता है, अस्थि मज्जा में। दूसरा सवाल है अस्थि मज्जा कहाँ होता है, मेजोडर्म में। मतलब अगर अस्थि मज्जा ना दे और ब्लड का निर्माण पूछे इन तीनों में, तो किस में लगाना, मेजोडर्म में लगाना। किस में लगाना, मेजोडर्म में लगाना। इतनी बात आपको समझ में आ गया होगा। अब एक सवाल पूछता है यूनिट, जैसे कि आप कहते हो ना कि इतना यूनिट हमने ब्लड को दान किया, मैंने रक्त को इतना यूनिट दान कर दिया, इतना यूनिट किसी को जरूरत था, ऐसे कुछ कहते हैं। तो एक यूनिट ब्लड बराबर, सबसे पहले एक क्वेश्चन आएगा, एक यूनिट जो रक्त होते हैं, एक यूनिट जो क्या होते हैं, ब्लड होते हैं, वह एक यूनिट ब्लड आपका साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ एम एल होते हैं, साढ़े चार सौ एम एल होते हैं। मतलब कि एक यूनिट ब्लड में कितना होंगे, साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ। अब आपसे पूछेगा सर लड़का में या मेल में कितना होते हैं ब्लड सर, तो चौदह से सत्रह यूनिट होना चाहिए, चौदह से सत्रह यूनिट ब्लड होना चाहिए। और अब आया सर लड़की में सर, तो आपको पता होगा दोस्तों कि लड़की में इसु ब्लड कम है, तो लड़की में जो ब्लड होते हैं यूनिट में वो आपका दस से दस से चौदह यूनिट तक होना चाहिए, दस से चौदह यूनिट होना चाहिए। इतनी बात समझ में आ गया। फिर देखो रक्त का निर्माण कहाँ होगा, अस्थि मज्जा में। अस्थि मज्जा का निर्माण कहाँ होगा, मेजोडर्म में। मेजोडर्म कहाँ होते हैं, हड्डियाँ खोखला होते हैं। ये मेजोडर्म में क्या है सर, तो स्किन में आओ। स्किन से क्या क्वेश्चन बनेगा, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन है, स्किन, या क्या बोलते हैं, त्वचा। ये हमारा त्वचा जो है कितने भागों में बटेगा, तीन भागों, एक्टोडर्म, मेजोडर्म, एंडोडर्म। अब यही मेजोडर्म हड्डियाँ होते हैं, खोखला होते हैं, और यहीं पे अस्थि मज्जा होते हैं, और यहीं पे रक्त का निर्माण होते हैं। एक यूनिट ब्लड में कितना रक्त, साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ एम एल। लड़का में कितना सर, चौदह से सत्रह यूनिट होते हैं, और लड़की में दस से चौदह। नेक्स्ट वीडियो में हम ब्लड का कंपोजिशन पढ़ेंगे, रक्त का संगठन पढ़ेंगे। वीडियो कैसा लगा होगा और फ्रेंड कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।